नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका BHU concept online learning platform में। BHU CONCEPT पूरी तरह से BHU को समर्पित एक ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है, जो समय समय पर BHU से संबंधित सभी जानकारियाँ और नोटिफिकेशन आप तक पहुंचाते रहते हैं। तो इसलिए यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो जैसा कि हमने जीके क्वेस्ट सीरीज़ शुरू करी थी, तो आज उसी क्रम में हम पॉलिटी के 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं। तो हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो है कि भारत के प्रथम रक्षा मंत्री कौन थे? ठीक है, भारत के प्रथम रक्षा मंत्री कौन थे, यानी आज़ादी के बाद हमारे प्रथम रक्षा मंत्री कौन थे? जब हमारा नया मंत्रिमंडल बना तो उसमें हमारे प्रथम रक्षा मंत्री कौन थे? तो इसका जो सही आंसर है वो है डी बलदेव सिंह। ठीक है, सरदार बलदेव सिंह जो थे वो भारत के प्रथम रक्षा मंत्री थे। और यदि हम बाकी हमारे ऑप्शंस के बारे में बात करें तो जो जगजीवन राम थे वो थे श्रम मंत्री, भारत के प्रथम श्रम मंत्री थे। और जो आर के शनमुखम सेट्टी हैं वो वित्त मंत्री थे, हमारे भारत के प्रथम वित्त मंत्री थे। और जो सरदार पटेल थे वो थे भारत के प्रथम गृह मंत्री, सूचना एवं प्रसारण मंत्री, और ये राज्यों के मामले भी देखते थे। ठीक है, तो इस तरह से ये जो हमारे मंत्रिमंडल थी, जो हमारी पहली मंत्रिमंडल थी, उसके जो कुछ मुख्य और जो बहुत महत्वपूर्ण मंत्री हैं वो ये सब हैं। तो इनको बड़े ध्यान से याद रखिएगा। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? ठीक है, अभी हमने रक्षा मंत्री जाने, अब हम अब जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो पूछ रहा है कि भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी नोट रख करके रखिएगा। तो इसका जो सही आंसर है वो है ए अबुल कलाम आज़ाद। ठीक है, जो अबुल कलाम आज़ाद थे, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो थे वो भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री थे। और यदि हम बाकी ऑप्शंस के बारे में बात करें तो जो डॉक्टर जॉन मथाई थे वो थे रेलवे एवं परिवहन मंत्री। ठीक है, जॉन मथाई थे रेलवे एवं परिवहन मंत्री। और जो रफ़ी अहमद थे वो थे संचार मंत्री। ठीक है, इनका पूरा नाम है रफ़ी अहमद किदवई। तो रफ़ी अहमद किदवई संचार मंत्री थे। और जो सी एच भाभा थे वो थे वाणिज्य मंत्री। ठीक है, तो इस तरह से ये कुछ और इम्पोर्टेंट जो हमारी मंत्रिमंडल थी उसके कुछ मंत्री हैं, तो इन सबको नोट करके रखिएगा। तो हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। और आपसे एक और रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि यहाँ पर हम 10 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, तो इसमें से आपको जितने भी सही बने उसको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको इसमें से कितने सही आंसर्स बने। तो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है कि 1 मई 1960 को किन राज्यों का गठन हुआ? ठीक है, किन किन राज्यों का गठन 1 मई 1960 जो डेट है उसको हुआ था। तो इसका जो सही आंसर है वो है महाराष्ट्र और गुजरात। ठीक है, महाराष्ट्र और गुजरात जो राज्य हैं इनका साथ में एक ही दिन गठन हुआ था। और किस दिन गठन हुआ था? एक मई 1960 को इन दोनों का गठन हुआ था। और यदि हम बाकी हमारे ऑप्शंस के बारे में बात करें तो जो नागालैंड है उसका गठन हुआ था एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को। एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को नागालैंड का गठन हुआ था। और यदि हम हरियाणा की बात करें तो इसका गठन हुआ था एक नवंबर, एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को इसका गठन हुआ था। ठीक है, और यदि हम बाकी ऑप्शंस के बारे में बात करें तो जो मेघालय और मणिपुर है, तो मेघालय, मणिपुर और त्रिपुरा ये तीन राज्यों का गठन 21 जनवरी 1972 को हुआ था। ये मैंने पिछली जो वीडियो आई थी पॉलिटी की उसमें भी ये क्वेश्चन, क्वेश्चन दिया था। तो इस ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि इस दिन ये तीन जो राज्य हैं उनका एक ही दिन साथ में गठन हुआ था। और जो हमारा नेक्स्ट जो ऑप्शन है मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश, तो इनका गठन हुआ था, इन दोनों का भी साथ ही में गठन हुआ था। और इन, इनका गठन हुआ था बीस फरवरी, बीस फरवरी उन्नीस सौ सतासी, ठीक है, या nineteen eighty seven, twenty Feb nineteen eighty seven को इन दोनों का गठन हुआ था। तो इनको नोट करके रखिएगा क्योंकि गठन जिस दिन भी गठन दिवस जो होता है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इससे बहुत क्वेश्चंस भी आते हैं, कई बार क्वेश्चंस आते हैं, तो इसको ज़रूर से नोट करके रखिएगा। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट सारे स्टेट्स हैं और इम्पोर्टेंट डेट्स हैं। तो अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है कि स्वतंत्रता का अधिकार किन अनुच्छेद यानी आर्टिकल में वर्णित है। ठीक है, स्वतंत्रता का अधिकार जो है वो किन अनुच्छेद में वर्णित है, किन अनुच्छेदों में वर्णित है? तो इसका जो सही आंसर है वो है बी, आर्टिकल 19 से लेके 22 तक जो अनुच्छेद हैं उनमें स्वतंत्रता का अधिकार जो है वो वर्णित किया गया है। और यदि हम हमारे बाकी ऑप्शंस के बारे में बात करें तो जो हमारा पहला ऑप्शन है आर्टिकल 14 से लेकर 18 तक, तो इसमें समानता का अधिकार वर्णित किया गया है। ठीक है, समानता का अधिकार इसमें वर्णित किया गया है। और आर्टिकल 23 से लेकर 24 तक की बात करें तो इसमें शोषण के विरुद्ध अधिकार की बात की गई है। और जो अनुच्छेद 25 से लेकर 28 तक है उसमें धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार की मतलब वर्णन हुआ है या इसकी बात हुई है। तो इनको बड़े ध्यान से याद रखिएगा। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नीति निर्देशक तत्व किस देश के संविधान से लिया गया, क्योंकि हम जानते हैं कि हमारा संविधान जो बना है उसमें कई चीज़ें दूसरे देशों के संविधान से भी ली गई हैं, कई बातें, कई रूल्स लिए गए हैं। तो उसमें यही पूछा जा रहा है कि जो नीति निर्देशक तत्व हैं वो किस देश के संविधान से लिए गए हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो है आयरलैंड। ठीक है, आयरलैंड जो देश है उससे नीति, उसके जो संविधान है उसके संविधान से नीति निर्देशक तत्व लिए गए हैं। यदि हम अपने दूसरे ऑप्शन की बात करें तो जो यूएसए है, यूएसए से मौलिक अधिकार लिए गए हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो इसको नोट करके रखिएगा। हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? ठीक है, यानी वाइस प्रेसिडेंट। तो भारत के जो फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट थे वो कौन थे? तो इसका जो सही आंसर है वो है डॉक्टर एस राधाकृष्णन, यानी डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। ठीक है, ये हमारे भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति थे, यानी प्रथम फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट थे ये। और यदि हम अपने बाकी ऑप्शंस के बारे में बात करें तो जो जाकिर हुसैन हैं वो थे सेकंड वाइस प्रेसिडेंट, और बीबी गिरी जो थे वो थे थर्ड वाइस प्रेसिडेंट, और जो गोपाल स्वरूप पाठक थे वो थे फोर्थ वाइस प्रेसिडेंट। ठीक है, तो इनको याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको याद जरूर रखिएगा। और एक बार और आपको याद दिला देती हूँ कि आपको इनमें से जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं, दस में से जितने भी सही आंसर्स बनते हैं उसको ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। और जो हमारा सेवेंथ क्वेश्चन है वो है कि भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे। अब तो उप प्रधानमंत्री नहीं बनाए जाते हैं, लेकिन पहले जब बनाए जाते थे तो उसमें एक क्वेश्चन निकल के आता है कि जो भारत के फर्स्ट वाइस प्राइम मिनिस्टर थे वो कौन थे। तो जो हमारे भारत के फर्स्ट वाइस प्राइम मिनिस्टर थे या उप प्रधानमंत्री थे वो थे सरदार पटेल। तो भारत के जो प्रथम उप प्रधानमंत्री थे वो कौन थे? सरदार पटेल थे, इनको याद रखिएगा। और जो हमारा दूसरा ऑप्शन है, मतलब जो हमारा पहला ऑप्शन है आल के एल के आडवाणी, तो एल के आडवाणी थे सेवेंथ और सबसे लास्ट वाइस प्राइम मिनिस्टर। ठीक है, सेवेंथ और लास्ट वाइस प्राइम मिनिस्टर। तो आपके लिए दो ही इंपॉर्टेंट है, पहले वाइस प्राइम मिनिस्टर कौन थे और लास्ट वाइस प्राइम मिनिस्टर कौन थे, तो इनको याद रखिएगा। ये लास्ट थे और ये फर्स्ट थे। ठीक है, हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है कि सबसे कम उम्र में प्रधानमंत्री बनने वाले व्यक्ति कौन थे। ठीक है, ऐसे कौन से व्यक्ति थे जो तब प्रधानमंत्री बने जब मतलब सबसे जितने भी प्रधानमंत्री हुए हैं उनमें से सबसे कम उम्र वाले प्रधानमंत्री कौन रहे हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो है राजीव गांधी। ठीक है, राजीव गांधी जो थे वो ऐसे प्रधानमंत्री थे जो बाकी प्रधानमंत्रियों में से सबसे कम एज वाले प्रधानमंत्री रहे हैं। ठीक है, सबसे कम उम्र वाले प्रधानमंत्री रहे हैं। और यदि हम अपने दूसरे ऑप्शन के बारे में बात करें जो हमारे मोरारजी देसाई जी हैं, तो मोरारजी देसाई वो प्राइम मिनिस्टर हैं जो सबसे अधिक उम्र वाले रहे हैं। मतलब अभी तक जितने भी प्राइम मिनिस्टर्स हुए हैं उनमें से सबसे अधिक जो उम्र वाले प्राइम मिनिस्टर रहे हैं वो हुए हैं मोरारजी देसाई। ठीक है, और जो सबसे कम उम्र वाले हुए हैं वो राजीव गांधी हुए हैं। ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको याद रखिएगा। हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो पश्चिम बंगाल में राज्यसभा के सदस्यों की संख्या कितनी है, क्योंकि पश्चिम बंगाल में अभी इलेक्शन चल रहा है तो इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने ये क्वेश्चंस ये वाला क्वेश्चन यहाँ पर रखा है ताकि इसके बारे में अभी आपको जानकारी मिल जाए। तो जो पश्चिम बंगाल में राज्यसभा के सदस्यों की संख्या है वो है सोलह, ठीक है। सोलह जो है वो पश्चिम बंगाल में राज्यसभा के सदस्यों की संख्या है। और यदि हम अपने बाकी ऑप्शंस के बारे में बात करें तो जो अठारह है, मतलब अठारह सदस्य हैं तमिलनाडु की जो राज्यसभा है उसमें, और ग्यारह सदस्य हैं एमपी, गुजरात और आंध्र प्रदेश की राज्यसभा में, ठीक है। और जो दस सदस्य हैं वो हैं उड़ीसा और राजस्थान की राज्यसभा में, ठीक है। एक बार और देख लीजिए, सोलह किसकी राज्यसभा में है? पश्चिम बंगाल की, और दस किसकी राज्यसभा में? उड़ीसा और राजस्थान की, और ग्यारह किसकी राज्यसभा में है? एमपी, गुजरात और आंध्र प्रदेश की, और जो अठारह सदस्य हैं वो हैं तमिलनाडु की राज्यसभा में, ठीक है। इसको याद रखिएगा। हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर, यानी हमारे लास्ट क्वेश्चन पर। तो हमारा जो लास्ट क्वेश्चन है वो है दिल्ली में लोकसभा के सदस्यों की संख्या कितनी है, ठीक है। क्योंकि दिल्ली यूनियन टेरिटरी है और हमारे इंडिया की कैपिटल भी है, तो इसके इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं वो सब इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो इसमें वो यही पूछ रहा है कि दिल्ली में लोकसभा के सदस्यों की संख्या कितनी है। तो दिल्ली में जो लोकसभा के सदस्यों की संख्या है वो है सेवन, ठीक है, यानी सात। सात दिल्ली में लोकसभा के सदस्यों की संख्या है। और यदि हम अपने बाकी ऑप्शंस के बारे में बात करें तो जो एक है, एक सदस्य मतलब एक एक सदस्य जितने भी संघीय क्षेत्र हैं हमारे उनमें हैं, ठीक है, जितने भी संघीय क्षेत्र हैं उनमें एक एक सदस्य हैं लोकसभाओं में। और छह जो आ, सदस्यों की संख्या है वो है जम्मू कश्मीर की लोकसभा में, ठीक है। और जो पांच लोकसभा के सदस्यों की संख्या है वो है उत्तराखंड में, ठीक है, उत्तराखंड में। इस तरह से हमारे दस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ पर कंप्लीट हो जाते हैं। तो इन सबको अच्छे से नोट करके रख लीजिएगा। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, और वीडियो पसंद आई हो तो उसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और यदि आप हमारे पेड कोर्स से जुड़ना चाहते हैं तो नीचे दिए गए इस नंबर पर संपर्क कर लीजिए। और हमारा जो चैनल है वो CHS की भी तैयारी करवाते हैं, तो यदि आपके आसपास कोई बच्चे हों या आपके रिलेशन में कोई बच्चे हों जो CHS की तैयारी करना चाहते हैं, CHS के एंट्रेंस की तैयारी करना चाहते हैं, तो वो इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं यदि वो BHU concept से जुड़ना चाहते हैं तो। और आपके लिए आज से एक और कन्वीनियंस दी गई है कि जो भी आंसर्स हैं वो नीचे दिए गए हैं सारे, ये पूरी आंसर की है, ठीक है, ये पूरी आंसर की है, यहाँ से आप अपने आंसर्स चेक कर सकते हैं। तो बस ठीक है, आप मेहनत करते रहिए, आपको सारी फैसिलिटीज़ यहाँ से दी जाएंगी, बस मन से मेहनत कीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।